दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Vivo mobile के ऊपर। अगर आप वीवो का मोबाइल यूज़ करते हैं और अपने Vivo mobile ka privacy password भूल चुके हैं, जैसे आप फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऐसा पेज आता है आइडेंटिटी वेरिफिकेशन। यहाँ पे आपसे दो क्वेश्चंस के आंसर मांगे जाते हैं, बट यहाँ पे आपको ना तो आंसर पता है और ना ही आपको पासवर्ड पता है। तो इन दोनों प्रॉब्लम का इस वीडियो में आपको हंड्रेड परसेंट परमानेंट सोल्यूशन मिलने वाला है। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लोग गलती करते हैं, वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, जिस वजह से वो लोग अपने Vivo mobile के privacy password को अनलॉक नहीं कर पाते हैं। तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है, आपको सिर्फ एक बार वीडियो को पूरा देखना है, उसके बाद इजीली अपने Vivo mobile के privacy password को अनलॉक कर पाएंगे। तो आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ से आपको कट करना है और क्या करना है, आपको अपने Vivo mobile की सिंपल आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ से आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ पे आपको प्राइवेसी ढूंढ लेना है और यहाँ पे आपको प्राइवेसी एंड इंक्रिप्शन सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी पासवर्ड मांगा जाएगा। अगर आप फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो सेम वही पेज आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को थोड़ा आपको साइड रखना है और आपको थोड़ी अदर बातों पे ध्यान करना है। अब यहाँ पे आप क्या करना है, आपको जाना है प्ले स्टोर पे और फाइल्स बाय गूगल इस वाले ऐप को डाउनलोड करना है। इसे डाउनलोड करने से क्या होगा, आपके मोबाइल में जितना भी डेटा है, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, ऑडियो, डॉक्यूमेंट, वो सारी चीज़ें आप एक्सेस कर सकते हैं बिना पासवर्ड के। इस ऐप में कोई भी पासवर्ड देखने को नहीं मिलेगा और अपने मोबाइल के इन सारे डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप कॉल नहीं कर पा रहे हैं तो आप प्ले स्टोर में जाकर कोई भी कॉलिंग ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, फिर आप कॉल कर सकते हैं, कोई भी कॉन्टैक्ट ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और इजीली कॉन्टैक्ट देख सकते हैं। और अगर आपने किसी भी सोशल मीडिया ऐप पे जो है पासवर्ड लगा के रखा है, जैसे कि व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, तो क्या करेंगे आप उसे डाउन जो है डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोबारा डाउनलोड करेंगे तो कोई भी पासवर्ड देखने को नहीं मिलेगा। चलिए अब हम बात करते हैं, दोबारा आपको सेटिंग पे आना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा गूगल का। जैसे आप गूगल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऐसा पेज आएगा, यहाँ पे आपका जीमेल शो करेगा, यहाँ पे मिलेगा manage your Google account. Manage your Google account पे क्लिक करके अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं और यहाँ से अपनी ईमेल आईडी को देख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको ऑप्शन ढूंढ लेना है सिस्टम मैनेजमेंट, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको मिलेगा बैकअप एंड रीसेट, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको मिलेगा इराइज ऑल डेटा, सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद ऐसा पेज आएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ से क्लियर ना हो, सिंपल आपको इस पर क्लिक कर लेना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपसे आपकी स्क्रीन का पासवर्ड पूछा जाएगा। जैसे आप स्क्रीन का पासवर्ड डालेंगे तो आपका मोबाइल रीसेट हो जाएगा। रीसेट होने पे आपकी मोबाइल का सारा डेटा डिलीट हो जाता है और आपके मोबाइल में जितना भी privacy password लगा होता है वो भी सारा डिलीट हो जाता है। अगर आप अपने मोबाइल के डेटा को किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप अपने फ़ोन में ईजी शेयर ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके माध्यम से किसी भी दूसरे मोबाइल में अपने मोबाइल के ऑल डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा और कोई भी तरीका नहीं है। अगर आप पासवर्ड भी भूल चुके हैं और आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर भी नहीं पता है, उनके बिना आप अपने privacy password को रीसेट कर पाएँ या तोड़ पाएँ, ऐसा कोई भी सोल्यूशन नहीं है। तो यही सोल्यूशन है। और अगर आप बिना पासवर्ड एक्सेस करना चाहते हैं तो आप वो सभी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। तो होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।